अ, मेरा नाम deepk है और मैं इलाहाबाद का रहने वाला पैतृक घर गाज़ीपुर के एक छोटे से गांव में जहां राही मासूम रज़ा जी का जो पैतृक मकान भी है। अ, अभी मैं रंगमंच कर रहा हूं और साथ ही एमए लास्ट ईयर की पढ़ाई भी कर रहा हूं। रंगमंच के अनुभव थोड़ा सा साझा कर फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। मेरी है अभिनव संस्था, उसी से शुरुआत हुई और फिर उसके बाद रजक से जुड़ गया और अब राजकुमार सर के साथ ही हूँ। नए और इसी सिलसिले में आज Jansarokarmanch की तरफ से मुझे ये मंच मिला अपनी बात कहने की। ये मेरा पहला मंच है जिस पर मैं कविताएं बोलूँगा खुद की लिखी हुई। और जी आ, <clears throat> खुद की लिखी हुई कविताएं बोलूँगा और कुछ ऐसे गीत हैं जो मैंने खुद लिखे हैं, कंपोज किए हैं, उसको भी आप लोगों से साझा करूँगा। तो मैं गीत से ही शुरू करता हूँ। मैं धन्यवाद देना भूल गया। सबसे पहले Jansarokarmanch को बहुत बहुत धन्यवाद, देवेंद्र सर को बहुत बहुत धन्यवाद जो मुझे ये मंच दिया, अपनी बात रखने का एक जगह दिया, स्पेस दिया। बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो शुरुआत करते हैं। मैं एक गाने से शुरू करूंगा जिसको मैंने एक नाटक में बनाया था। नाटक का नाम था ईद, असल में वो ईदगाह, वो कहानी है मुंशी प्रेमचंद की, उसको नाटक में तब्दील किया। तो मैं गाने से शुरुआत करता हूँ। <clears throat> हो रे मनवा ओ रे भैया ओ रे बहना रे, हो रे मनवा ओ रे भैया ओ रे बहना रे, कोई नहीं आए आगे, कोई नहीं आए, बातें दोहराए साथी, बातें दोहराए। ओ रे मनवा ओ रे भैया ओ रे बहना रे, और मनवा और भैया और बहना रे, बातें दोहराए साथी, बातें दोहराए, कोई नहीं आए आगे, कोई नहीं आए। चल न पाए रूखी सूखी कपड़े कैसे सिलाए, चल न पाए रूखी सूखी कपड़े कैसे सिलाए, कैसे बताए साथी, कैसे बतलाए साथी, कैसे बतलाए, कोई नहीं आए, कोई नहीं आए। और मनवा और भैया और बहना रे, मनवा और भैया और बहना रे। शुक्रिया। तो ये था नाटक ईदगाह में बनाया हुआ मेरा एक छोटा सा गीत। लगभग बहुत सारे लोग आ गए हैं, तो एक ऐसे ही छोटी सी लाइन पेश कर देता हूँ आप सभी के लिए और जो आ रहे हैं उनके लिए भी। के लिए आओ, ख्वाहिश दीदार के लिए आओ, अगर आना है तुम्हें हर बार तो आओ, गुफ्तगू तहरीर के लिए आओ, आवाम के लिए आओ। तो इस इस सिलसिला को आगे बढ़ाते हैं। एक बहुत पहले मैंने लिखा था हिंदी को लेकर की कविता बनाने की कोशिश की थी। शुक्रिया सोनू सर, शुक्रिया सुप्रिया मैम, सुप्रीता मैम। तो ये कविता इस तरह से है। हिंदी भाषा का साथी हूँ, हिंदी भाषा का साथी हूँ, हिंदी ही बोल चाल में है, हिंदी तर ध्यान में है। हिंदी में लिखे, हिंदी में ना मीत दिखे। हिंदी ऋतुओं का समावेश जिसमें रिमझिम रिमझिम बादल बरसे। हिंदी खुशबू सोंधी पत्तों का जिसमें ढेर लगे। हिंदी में फागुन के रंगों से धरती अपनी रंग जाती है। हिंदी में इंद्रधनुष का अनेकों व्याख्याएँ की जाती हैं। हिंदी में लेकिन एक कमी है, मन मस्तिष्क में जिसकी परत जमी है। हिंदी बोली बन जाती है, खंडों में बट जाती है। तब हिंदी है करती भेद प्रिय, इसमें है हमको खेद प्रिय। शुक्रिया। तो ये था मेरा दूसरा कविता, ज़रूर आप लोगों को पसंद आया होगा। नमस्ते सर, हंस तंवर जी भाई को नमस्कार। अब आते हैं एक और कविता के साथ जो अभी हाल फिलहाल में ही लिखा गया है। असल में एक नाटक किया था मैंने जिसका नाम था उलझन। उलझन में <clears throat> तीन कालखंड दिखाए गए थे और उसमें जो आदिवासियों के साथ, जो ऐसे जो मूल निवासी हैं उनके साथ जो भी घटनाएँ घटी था, तो मैंने सोचा कि कुछ अभी हाल फिलहाल इसको शेयर किया है, फिर भी आप लोगों को सुनाई देता हूँ। तथाकथित एक जंगल था, घना जंगल, जिसमें लोगों का आवागमन कम था, नहीं के बराबर। तथाकथित जानवर भी थे, असभ्य जानवर। जीवन था उस जंगल में। उन जानवरों को कई बार खदेड़ा गया, एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी जगह। जब थक गए भगाते भगाते लोग, तब तक तरकीब अपनाया गया, डरा कर, धमका कर, मार कर उन्हें पालतू बनाने का, यानी गुलाम। उलझन नाटक जिन्होंने भी देखा होगा वो उसमें ये चीज़ महसूस किया होगा। बहुत अच्छा। ये अभी कल परसों का लिखा हुआ है ये। उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। मैं आदाब आदाब सर, कैसे हैं?
अब आते हैं एक छोटी सी कविता है। छोटी सी कविता है। इससे पहले मैं चाह रहा था कि आप लोगों को एक छोटा सा गीत सुनाऊं, जो भोजपुरी में है और भ्रूण हत्या पर आधारित है। ऐसे ही बिखरा हुआ सा सारा कुछ है, तो मैं बिखरे हुए को थोड़ा सा समेट समेट के आप लोगों को सुनाता रहूँगा। आप लोग बोर होइएगा तो एक बार ज़रूर बोलिएगा, मैं कुछ और भी सुना सकता हूँ। तो तो गाना पहले सुनाता हूँ। भोजपुरी है और भ्रूण हत्या पर आधारित है। ये हम लोग पूरी टीम मिलकर हम लोग कर रहे थे। तो एक साथी रवि नाम है उनका, वो भिखारी ठाकुर जी का एक बेटी बेचवा करके तो वो तैयार कर रहे थे। तो वो गीत मुझे बहुत प्रभावित किया और उसी समय मैंने ये इस गीत का जन्म दिया, इस गीत को जन्म दिया और मुझे जच रही है। मुझे, अरे थैंक यू सर अरुण भाई, मुझे जच रही है। अ, तो मैं सुना देता हूँ। अभी पूरा तो नहीं है, देखिए चलिए। हो मार दिहलू ना हो माई, मार दिहलू ना, मार दिहलू ना हो माई, मार दिहलू न, आपन कोखवा में हम के तू जार दिहलू न, आपन कोखवा में मार दिहला ना हो बाबू, मार दिहला ना, मार दिहला ना हो बाबू, मार दिहला ना, आपन छोटकी चिरैया के उजाड़ दिहला ना, आपन छोटकी चिरैया के उजाड़ दिहला ना। छोटे छोटे हाथ से हम नकिया दबवती, छोटे छोटे पाँव से हम घर पूरा धंगती, बतिया के दुलरा के हम दोहरवती, उंगली पकड़ के तो हर संघे संघे चलती। मार दिहला ना हो बाबू, मार दिहला ना। मार दिहलू ना हो माही, मार दिहलू न। आपन कोखवा में हम के तू जार दिहलू न। आपन जार दिहलू न। नानी हमर दादी हमर दादा और नाना हमर कवन कसम दिहल दिहलू न। कवन कसम दिहल की मार दिहलू न। आपन कोखवा में हम के तू जार दिहलू न। आपन कोखवा में हम के तू जार दिहलू न। मार दिहला ना हो बाबू, मार दिहला न। मार दिहला ना हो बाबू, मार दिहला न। आपन दिहला न। आपन छोटकी चिरैया के उजाड़ दिहला न। शुक्रिया। ये उसी समय का लिखा हुआ है जब हम एनएसडी की तैयारी कर रहे थे। और ये उसी गीत से मैं प्रभावित होकर ये गीत लिखा। बेटी जिसके जिसकी बहुत लोगों ने ये गाना सुना होगा। तो अब आ जाते हैं अगले कविता पर। आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं ना? शुक्रिया अरुण भाई। आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं अभी भी। चलिए मैं, कोई बात नहीं, मैं अपनी कविता शुरू करता हूँ। फिर से एक चौथी कविता। ये असल जब बहुत सारे किसानों की स्थिति बद से बदतर थी और बहुत सारे प्रश्न चिन्ह खड़े हो रहे थे तो मेरे मन में प्रश्न आया तो मैं भी उन प्रश्नों को कविता के माध्यम से आपसे साझा कर रहा हूँ। खेत की दरारों भरी ज़मीन पर उतर आती है।
कब मन पर उतर, कब मेहनत का धारदार होते हुए भी बेअसर होता है। कर्ज का बोझ कब झोपड़ी ढा और कब आदमी शून्य में लौट, आदमी शून्य में। धन्यवाद सर, देवेंद्र सर, धन्यवाद अरुण भाई। उम्मीद है आप लोग सुन पा रहे होंगे मुझे और मेरी कविताओं का तो नहीं कहूँगा, कृपया मज़े मत लीजिए। <laughs> तो आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं और इसी सिलसिले में जैसे ये है उसी तरह मैं एक <clears throat> किसानों को, दुनिया को देखकर भी बहुत अपने भविष्य को भविष्य को लेकर बड़ी चिंता हो रही थी। तो इस चिंताजनक बातों को लेकर मैंने एक ऐसी छोटी सी कविता बनाई है। <clears throat> मैं उसको भी सुना देता हूँ आप लोगों को। <clears throat> तो कविता है भविष्य। मेरे मित्र भविष्य, अब तुमसे डर लगता है। राजनीतिक दलों का हल्ला बोल, पटाखों और बमों की आवाज़, छल कपट की नींव बनाते लोग। मैं ये नहीं जानता कि तुम चाहते क्या हो, लेकिन मेरे मित्र भविष्य, अब तुमसे डर लगता है। ये उस वक्त की कविता है जब मैं बहुत असमंजस में रहा करता था, बहुत दुनिया में बहुत बहुत सारी दिक्कतें चल रही थी जिसको मैं सहन नहीं कर पा रहा था। असल में आज भी दिक्कत है, इस कोरोना काल में बहुत सारी दिक्कतें आई हैं जिसको कह पाना बड़ा मुश्किल होता है। हम सेफ़ हैं, दुनिया सेफ़ रहे, यही मनाता हूँ। और बाकी तो प्रचार प्रसार हो ही रहा है हमारे ग्रुप के माध्यम से, आप लोग भी उसमें शामिल होइए। <clears throat> अगली कविता मैं बोलने जा रहा हूँ। इन्हीं सब चीज़ के बीच में एक कविता लिखा, छोटा सा ही है, हालांकि इस <clears throat> ये अलग प्रकार का है, छोटा सा है, दो लाइन का है। <clears throat> ध्यान दीजिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मैं इसको बहुत मेरे करीब भी है ये कविता, दो लाइनों की है। एक चुंबन अधूरा है माथे की लकीरों पर, एक चुंबन अधूरा है माथे की लकीरों पर, कभी उलझन मिटा जाना। शुक्रिया। दूसरी कविता भी दो लाइन की ही है। <clears throat> जो दो लाइनों की कविता है उसे उसे एक बार और सुना देता हूँ। हालांकि पता नहीं दो लाइन में क्या, थोड़ी बड़ी कविता होती है तो लोग यहाँ यार ये तो मतलब मस्त लिखा है, <laughs> छोटी रहती है तो नहीं समझ में आता। तो छोट दूसरी मैं कविता सुना देता हूँ, <clears throat> छोटी सी है, फिर उसके बाद मैं एक बड़ी सी कविता सुनाऊंगा। जो ये मैंने अपने फैमिली जो भी मतलब एक मैंने फ़ोटो डाली थी फेसबुक पे, तो उस उनके लिए लिखा था। <clears throat> इसको भी मैं बाईस नंबर हम्म इस प्रकार से है। मेरी फिक्री की वजह मान लो, मेरा परिवार, मेरे साथ के लोग, मेरे अपने, मेरा ग्रुप, मेरे गुरुजी, मेरी भाभी, सब लोग। मेरी फिक्री बेफिक्री की वजह मान लो, लिखा जो शब्द दर शब्द की नकल मान लो। तमस जो हो उजाले में, उम्मीदों का दिया मान लो। ये ऐसे लोग हैं। तो आ, <clears throat> आगे बढ़ता हूँ, अब बड़ी सी कविता के पीछे के को सुनाता हूँ। <clears> मेरा एक ही जगह सात नंबर। तो <clears throat> इसको दो हज़ार सत्रह में लिखा था मैंने। दो लाइन में भी दुनिया को देखा जा सकता है। शुक्रिया राजकुमार सर हैं जिसकी वजह से करने का मतलब साहस बनता है। नहीं।
ध्यान से सुनिएगा 2017 में लिखा था मैंने। आ, कुछ ऐसे ही अपनेपन इसको ऐसे समझ सकते हैं। परिवार का बुज़ुर्ग है। अगर ये कविता को समझेंगे तो अच्छा लगेगा आपको। Thank you Balwinder. तो कविता मैं पढ़ता हूँ। एक ही जगह खड़ा रहा मैं वर्षों, उस खंबे की तरह। आर को संभाले, वो जैसे मेरे हाथ के समान दिखाई पड़ते हैं। फिर भी का निर्वाह करता रहा। खुशियाँ बांटने हर शाम कुछ पक्ष, कुछ बातें करते, हँसी ठिठोली करते, फिर चले जाते। थी मुझे। बरसात में बारिश की बूंदें झालर नुमा लगती, टिम टिम करता झालर। खड़ा रहूँगा मैं के मैं तुम्हारे साथ। शुक्रिया। ये थी मेरी ये कविता और आगे मैं बढ़ता हूँ। एक कविता मैं सुनाना चाहता हूँ जो छोटी सी है। राय जी आए हुए थे तो उनकी बातों से, उनके विचारों से जो प्रेरित होकर मैंने कविता लिखा था, उसको भी मैं साझा करना चाहता हूँ। <clears throat> बहुत ही बिखराव है, लेकिन फिर भी अब मैं इस कविता को सुनाता हूँ। <clears throat> न हुए ज़िक्र खुदा, न मंत्रों की जाप हुई। न हुए ज़िक्र खुदा, न मंत्रों की जाप हुई। खुदी से खुदाई जुड़ी तो व्यक्तित्व की माप अपने आप हुई।
बहुत ही धैर्यपूर्वक सुनने के लिए एक और मैं, चलिए मैं इसके आगे बढ़ता हूँ। है तो बहुत सारी, लेकिन मैं कुछ छाँट छाँट के बोलना चाह रहा हूँ, कहीं ऐसा ना हो बोरिंग हो जाए। <clears throat> आज के संदर्भ में एक कविता है और उसको अपने की है फ़ोटो के ज़रिए, जो आजकल फ़ोटोज़ फेसबुक पे डाले जा रहे हैं, मैं भी डालता हूँ। सारी कविताएँ मेरे ऊपर भी लागू होती हैं और दुनिया के हर व्यक्ति के ऊपर होती हैं, अगर है कि वो ना लागू करना। तो आगे बढ़ते हैं कविता। फ़ोटो को बार बार देखने से प्यार बढ़ता है, लगाव बढ़ता है उसके प्रति। अब हर जगह फ़ोटो ही फ़ोटो, तो कुछ झूठी फ़ोटो, कुछ उत्तेजित करती है तो कुछ मायूस कर देती है। ये फ़ोटो तो आदमी के चरित्र पर भी प्रभाव डालती है। प्रतिद्वंदी बनकर जब भी इस फ़ोटो के खेल ने आदमी को खोखली बुनियाद पर इमारत खड़ी करने के लिए प्रेरित किया है। कभी कभी बदकही करने के लिए एडिट की जाती है फ़ोटो, और हम बातों की गहराई में पहुँचने से पहले ही दिशा भ्रम में पड़ जाते हैं। इसलिए फ़ोटो को जानने से पहले करना बेहद और के लिए खुद को लायक बनाना पड़ता है, तब जाके असरदार होती है फ़ोटो। Thank you. तो मैं आखिरी आखिरी दो गाने, दो गीत मेरे पास हैं, तो आप आप लोग इजाज़त तो मैं उसको भी सुना दे रहा हूँ। फिर सवाल जवाब अगर चाहें तो आप लोग कर सकते हैं, कुछ बातचीत कर, कर सकते हैं, पूछ सकते हैं मेरे से। जो जो मुझे मालूम होगा मैं ज़रूर बताने की कोशिश करूँगा। तो गाना पहले मैं सुना।
ये गाना बहुत छोटा सा गुरु जी की बेटी है। मैं आप लोग भी, आप लोग बन्नी मत बोलिएगा, उसका नाम निया है। एक्चुअली बन्नी मैं सिर्फ मैं ही बोलता हूँ। तो उसके लिए मैंने ये गाने ऐसे छोटे-छोटे बच्चों के लिए गाने बनाते, बनाने का शौक़ भी रहा है। तो सबसे ज़्यादा मैं उसी से प्रेरित होकर, उसी के साथ रहकर मैं गाने को बनाया हूँ। तो ये गाना एक बार सुन लीजिए। कंपोज़ भी किया है अरुण भाई, आप भी ध्यान से सुनिएगा। <laughs> वैसे मैं सिंगर नहीं हूँ। Thank you Balwinder. वो देखो चाँद है, वो देखो तारे हैं, कितने प्यारे हैं, ढेर सारे हैं, कितने प्यारे हैं, ढेर सारे हैं। वो देखो चाँद है, वो देखो तारे हैं, कितने प्यारे हैं, ढेर सारे हैं, कितने प्यारे हैं, ढेर सारे हैं। वो देखो चिड़ियों की चौं चौं सुबह के गीत गाते हैं, कितने प्यारे हैं, ढेर सारे हैं, कितने प्यारे हैं, ढेर सारे हैं। वो देखो चाँद है, वो तारे हैं, कितने प्यारे हैं, ढेर सारे हैं, कितने प्यारे हैं, ढेर सारे हैं। शुक्रिया। इसी एक छोटा सा गाना दे दे रहा हूँ आप लोगों को सुनने के लिए। आई I mean mean, मैं सुना दे रहा हूँ, समय ज़्यादा हो रहा है। सर इजाज़त दें तो मैं एक गाना और सुना दूँ। देवेंद्र सर, आप लोग भी देवेंद्र सर और जो भी लाइव जुड़े हुए हैं वो भी मुझे इजाज़त दे सकते हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोग जुड़े हुए हैं तो सुना ही देता हूँ। <laughs> हैं? क्या है कि को सुनाने की, तो <clears throat> मैं सुना देता हूँ, सुनिए। ये भी छोटा सा गीत है। <clears throat> आ, शुक्रिया सर।
Thank you Arun, thank you. तो ये गीत मैं अभी कुछ दिन पहले ही लिखा है। उस गीत का धुन किसी से मिलता होगा, लेकिन ये मायने नहीं रखता, लेकिन शब्दों को ध्यान में रखिएगा। <laughs> दिल कह रहा कह रहा है दिल, मुश्किलों में है मुश्किलात दिल। दिल कह रहा कह रहा है दिल, मुश्किलों में है मुश्किलात दिल। है ज़मीं वही आसमां वही, लोग हैं मगर दिल। दिल कह रहा कह रहा है दिल। Thank you sir, thank you, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का मुझे इतना बर्दाश्त करने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया देवेंद्र सर, बहुत बहुत शुक्रिया Jansarokarmanch tonk. और उम्मीद करता हूँ कि दोबारा मौका मिले और दोबारा अपनी बातों को मैं, अपनी कविताओं को मैं बोल पाऊँ, कह पाऊँ। अच्छा लगा मुझे। अच्छा sir, thank you sir, thank you sir. तो इसी इसी बीच एक छोटा सा कविता मैं सुनाना चाहता हूँ। एक मिनट। ये भी 2017 में लिखा है। तो इसमें हालांकि राइटिंग में है, ये टाइप नहीं है, तो मेरी राइटिंग बहुत ही बेकार ही है, तो मैं अपनी राइटिंग खुद भी कभी-कभी नहीं पढ़ पाता हूँ। तो ये कविता ही कुछ इस प्रकार से है। हम्म, अरुण जी सही बात है। तो आ, सुनाते हैं कविता। धूप निकलने से पहले पहल सारे गेहूं के बोझों को बांध कर वो बूढ़ा चला गया। शाम होते ही उन सारे बोझों को अपने सर पर उठाकर नंगे पांव।
पतले डाँड़ पर चलता नज़र आएगा। तब देखिएगा, हर गेहूँ के बाल, हर गेहूँ का बाल लहरा कर उस किसान से बातें करते दिखाई पड़ेंगे और कहेंगे, लगाया तुमने, उगाया तुमने, सजाया तुमने, बनाया तुमने, फिर क्यों भूखे सो जाते हो? फिर क्यों तुम्हारे ही निवालों को छीन लिया जाता है? ये कविता एक्चुअली में अधूरी है, आधे ही लिखा है, इसको मैं भूल गया था <clears throat> लिखना, तो यही है। मैं और भी देखता हूँ। मैं एक्चुअली मैं इतना ही रखा था कि दस बारह कविता सुनाऊंगा और कुछ गीत सुना दूंगा अपने। आप लोग इजाज़त दें तो गीत ही सुना देता हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि कुछ आप लोग पूछें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि मैं लगातार सुनाता जा रहा हूँ। से जुड़ पाऊँगा कि आप लोग मेरे इतना जुड़ पा रहे हैं। कोई प्रश्न, कोई आ, कोई बात अगर हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। तो देवेंद्र सर, आज के लिए इतना ही करते हैं। कोई बातचीत हो तो आगे। आ, ये एक नाटक के दौरान लिखी गई थी। नाटक बनाने के दौरान युवाओं के लिए थिएटर क्यों आवश्यक है? आ, अच्छा, तो प्रश्न, <clears throat> हाँ, देवेंद्र सर के लिए मैं शुक्रिया करता हूँ कि उन्होंने प्रश्न उठाया।
और अब बातचीत का सिलसिला शुरू होगा तो <clears throat> शुक्रिया सर। बहुत बार बोरिंग हो जाता है ना सर। <laughs> बार बार कविता कविता कविता। तो <clears throat> सर का प्रश्न है कि आवश्यक है। बहुत बहुत अच्छा प्रश्न है सर। असल में मैं अपने से ही एग्जाम्पल देता हूँ, मैं भी एक युवा हूँ। धन्यवाद उमेश सर। तो युवा के लिए थिएटर बहुत मायनों में बहुत है। अपनी फीलिंग्स ना जता पाने का सबसे सरल माध्यम है थिएटर। हम जब थिएटर से जुड़ते हैं तो हम बहुत बार हिचकिचाते हैं, संभलते हैं, हिचकिचाते हैं और बोलना सीख जाते हैं। नटराज भाई को नमस्कार। और फिर एक समय ऐसा आता है कि हम आँख में आँख डालकर नुक्कड़ नाटक जैसे विधाओं में काम करने लगते हैं, जहाँ चारों तरफ़ से पब्लिक ही पब्लिक होती है और उनसे बातें करना होता है। तो ये बहुत बड़ा काम है जो मतलब किसी से भी आँखें मिलाकर बात करना अपने आप में कॉन्फिडेंस पैदा करता है। तो ये कॉन्फिडेंस पैदा करता है, मुझे लगता है इसलिए युवाओं के लिए ज़रूरी है। और <clears throat> सही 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 गलत का तो क्या है आ, सोचने समझने की एक समझ देता है थिएटर और इसलिए भी जुड़ना चाहिए। क्या है कि बहुत बार क्या होता है कि हम वही चीज़ सोचते भी हैं और उसी पर अडिग भी रहते हैं जो हम भूतकाल में जिस, जो, जिससे हम प्रेरित हैं। हमारी मान्यता, परंपरा, इस तरह की चीज़ें जो भी हैं तो ये सारी चीज़ें हमको हमें बाँध के रखती है और ड्रामा, थिएटर हमें इन सभी से मुक्त करता है। शुक्रिया सर। इसलिए थिएटर युवाओं के लिए ज़रूरी है। आगे कोई प्रश्न? कोई कोई और भी कुछ पूछ सकते हैं?
देवेंद्र सर आ, अभी कोई प्रश्न नहीं आ रहा है तो यहाँ पे रोकते हैं अपन। आप लोग इजाज़त दें तो प्रश्न करें तो आगे बढ़ते हैं वरना समाप्त करते हैं इसे। देवेंद्र सर कोई प्रश्न नहीं फिर अगली बार मौका दीजिएगा तो बहुत सारी चीज़ें इकट्ठा करके रखूँगा। <laughs> हाँ नटराज भाई, आप सवाल कर सकते हैं। थिएटर में आप स्वयं को कहाँ रख सकते हैं, रखते हैं? आ, का ये सवाल है। आ, थिएटर आ, असल में बहुत बड़ा एक में मैं अपने जिसमें जैसे अभी आपने गीत भी सुने, कविताएँ भी सुनी, तो मैं डायरेक्शन भी एक आध दो नाटक का कर चुका हूँ और अभिनय भी करता हूँ। तो भी लेज़ी होने के कारण मैं स्टेट स्टेज कम ले पाता हूँ। और लेकिन मैं हर चीज़ में जुड़ना पसंद करता हूँ, सीखना पसंद करता हूँ। तो मैं हर एक पहलू में अपने आप को देखता हूँ और उसमें रखता भी हूँ। शुक्रिया उमेश सर। सवाल करिए।
देखिए सवाल करते रहे मेरी भी अपनी अधिक क्षमता बढ़ेगी, मैं सोचने पर मजबूर होऊँगा। जब मजबूर होऊँगा तो मैं अपने अंदर की चीज़ों को खोद खोद कर निकाल के उसे सही आभार दीपक, शुक्रिया सर। खोद खोद कर निकाल कर उसे तलाशने की कोशिश करूँगा कि।